हेलो एवरीवन, तो हम बात कर रहे थे mughal dynasty के बारे में। हमने कैंपेन्स देखे, ठीक है, कितने बैटल रहे, किस तरह के बैटल्स उन्होंने किए, कहाँ कहाँ बैटल किए, ये हमने लास्ट वीडियो में देखा था। अब हम थोड़ा सा एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बात करते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर को देख सकते हैं, यहाँ पर को लिखा है मनसबदार एंड जागीरदार। अब सबसे पहले तो इन दो टर्म्स को समझने की कोशिश करते हैं कि मनसबदार और जागीरदार बेसिकली ये है क्या। अब just try to understand what I want to explain. जब mughal dynasty initially when it started, जब उन्होंने शुरू ही किया था तो ऑब्वियस था छोटा सा उनके पास पोर्शन था, बट स्लोली स्लोली कैंपेन होते गए और उनका डायनेस्टी एक्सपेंड होती गई। मीन्स उनका जो कंट्रोल्ड एरिया था, सीज्ड एरिया था, वो एक्सपेंड होता गया। अब ऑब्वियस था एक्सटेंड हो रहा था तो उसको कंट्रोल करने की भी ज़रूरत थी। ये थोड़ी कि हम जीत के आए, गुजरात गए, बैटल किया, जीत के आए, वापस ख़त्म, अब क्या, वहाँ जाके देखना भी तो है कि कैसे कंट्रोल हो रहा है, टैक्स लेना है, ओके, सोल्जर्स हैं उनको देखना है, तो ये सब चीज़ें थी। तो अब मनसबदार और जागीरदार क्या थे? तो इनिशियली तो जो तुरानी थे, ठीक है, टर्किश जिनको हम कहते हैं, वही सारा एक तरह से कह सकते हो मैनेजमेंट संभालते थे। लेकिन धीरे धीरे एरिया बढ़ता गया, तो ऑब्वियस था इतने से काम नहीं होना था। Then, then they include Indian Muslims, Afghans, Rajput, Maratha and other groups. Those who joined Mughal service were enrolled as Mansabdar. और यही जो लोग थे ये मनसबदार कहलाते थे। मनसबदार मीन्स एक तरह से आप ये समझ लीजिए एडमिनिस्ट्रेशन करना है, चलाना है, कंट्रोल करना है, फंक्शनिंग कैसे होगी। तो ये फंक्शनिंग करने वाले कौन थे? मनसबदार थे। आज की डेट में आप इनको एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर कह सकते हो, ठीक है। जो ब्यूरो, ब्यूरोक्रेट, जो हम ब्यूरोक्रेट कहते हैं, वही ब्यूरोक्रेट मुगल टाइम पे कौन थे? मनसबदार थे, ठीक है। अब मनसबदार वर्ड ऐसे पर्सन्स के लिए यूज होता था जिनको कोई गवर्नमेंट पोजीशन मिलती थी। The term mansabdar refers to an individual who holds a mansab, meaning a position or rank. It was a grading system used by the Mughal to fix rank, salary and military responsibilities. Rank and salary were determined by a numerical value called Jat. The higher the Jat, the more prestigious was the noble's position in court and the larger his salary.
अब ये एक नया टर्म यहाँ पर को आपने सुना, जात। ये this is not that जात, this is not caste what we use, this is जात। यहाँ पर को जात का मतलब क्या होता था, बेसिकली सोल्जर्स से मतलब था। मनसबदार जो होते थे, मनसबदार का मतलब था यहाँ पर को, मनसबदार लोग क्या करते थे, अपने पास मिलिट्री रखते थे, ठीक है। उसी मिलिट्री को आप क्या कह सकते हो, जात कह सकते हो। जितनी बड़ी मिलिट्री होगी उतनी ज़्यादा उसकी रिस्पेक्ट होती थी। फाइव थाउजेंड जात जिसकी होती थी उसको, उसकी पोजीशन बड़ी होती थी कंपेरेटिवली कम जात वालों से। The Mansabdar milit Mansabdar's military responsibility required him to maintain a specific number of sawar और कैवलरी मैन। ओके, तो क्या कहता है यहाँ पर, ये कहता है कि जो मनसबदार थे, ठीक है, इनका काम क्या था बेसिकली, इनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती थी, ठीक है, तो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी इनको मिलती थी उनके अकॉर्डिंग ये सवार रखते थे। अब सवार बेसिकली कैवलरी में मीन्स जो घोड़े चलाते हैं सोल्जर्स, उनको कहते हैं, ठीक है। ओके, अब मनसबदार क्या करते थे, अपने जो सवार होते थे, ठीक है, उनको क्या करते थे, एक तरह से आइडेंटिफिकेशन के लिए, रजिस्टर्ड करने के लिए लेके आते थे, ठीक है। तो यहाँ पर को एक चीज़ आपको समझ में आ रही होगी कि जो एम्परर है वो अपने पास मिलिट्री नहीं रखता था क्या? वो अपने पास मिलिट्री रखता था, बट ज़्यादातर जो मिलिट्री होती थी वो मिलिट्री उसी की है। लेकिन जैसे आपने पहले हमने प्रीवियस चैप्टर्स में देखा ना, सामंत, सामंत होते थे, ठीक है, सबॉर्डिनेट, ऐसे ही यहाँ पर को मनसबदार टर्म था। मनसबदार एक पोस्ट थी, उससे कहा जाता था भाई तुम अपने सोल्जर्स रखो, ठीक है, सोल्जर्स के लिए फिर उसको उनको सवार, ठीक है, घोड़े वगैरह, हॉर्सेस वगैरह दिए जाते थे, ठीक है। तो इस तरह से वो चलता था। अब यहाँ पर कोई सवाल उठता है कि जो सोल्जर्स थे उनको सैलरी कैसे मिलती थी? तो सैलरी के लिए क्या किया जाता था कि जो मनसबदार होते थे उनको कुछ लैंड पीस दे दिया जाता था कि भाई तुम्हारे पास इतनी बड़ी जात है, मीन्स तुम्हारी जात इतनी है, नंबर ऑफ सोल्जर्स इतने हैं, तो आपको कितनी लैंड की ज़रूरत पड़ेगी, उसके हिसाब से उसको उसको लैंड प्रोवाइड हो जाती थी। अब लैंड प्रोवाइड हो जाती थी तो उस लैंड से क्या होगा, उस लैंड से वो रेवेन्यू जो आएगा उस रेवेन्यू से अपने सोल्जर्स को सैलरी दी जाएगी, ठीक है। और वो जो लैंड होता था वहाँ पर को, जो पीस ऑफ लैंड उनको दिया जाता था for collecting revenue, that is called jagir. और ये जागीर एज इक्वल टू मीन्स नियरली इक्वल कह सकते हो, ठीक है। किसके इक्वल था? जो हमने दिल्ली सल्तनत में जो इक्ता पढ़ा था, ठीक है, it was equal to that iqta. Okay, लेकिन एक छोटा सा डिफरेंस ये था कि जो मनसबदार होते थे वो अपनी जागीर में रहते नहीं थे, वो कहीं और एडमिनिस्ट्रेशन देखते थे। इसका मतलब है कि जो मनसबदार है उसका काम सिर्फ अपने सोल्जर्स को रेगुलेट करना ही नहीं था, वो क्योंकि ऑब्वियस है जिस टाइम पे बैटल होगा उसी टाइम तो ज़रूरत है सोचा जाए तो सोल्जर्स की, बेसिक नीड तो वही है। तो उस समय पर वो जो मनसबदार थे वो और दूसरी जगह सिटी के दूसरे कॉर्नर पे जाके काम देखते थे, ठीक है। और बट अगर हम दिल्ली सल्तनत की बात करें तो वो वहीं पर वो काम करते थे, ठीक है। अब जैसे जैसे एक्सपेंड होता गया, ठीक है, उनके जो कंट्रोल्ड एरिया था जब वो बढ़ा तो ऑब्वियस था कि धीरे धीरे बढ़ रहा था, तो जो नंबर ऑफ जागीरदार हैं, नंबर ऑफ मनसब हैं, उन्होंने बढ़ना था, ठीक है। अब हम वैसे बात करें तो ये जो मनसबदारी वाली जो आप एक हायरार्की देख रहे हैं, ठीक है, ये इसको बहुत अच्छे से एक एडजस्टेड वे में, एक फंक्शन वे में शुरू करने का अगर क्रेडिट दें तो ये क्रेडिट हम अकबर को देते हैं, ठीक है। अकबर ने कुछ बहुत एक तरीके से कंट्रोल्ड वे में इसका, तो हम देखते हैं ना mughal dynasty बात करते हैं, हम अकबर के बारे में ज़्यादा बात करते हैं क्योंकि अकबर ने इस चीज़ को बहुत अच्छे से कंट्रोल किया। अकबर जानता था कि मनसब जितना रेवेन्यू आएगा और मनसबदार की जो सैलरी है वो इक्विवेलेंट होनी चाहिए, ये ना हो कि रेवेन्यू कम आ गया और मनसबदार को देना ज़्यादा है, तो ऐसे केस में प्रॉब्लम हो जाती। तो इस वजह से अकबर के टाइम पे ये सब चीज़ें काफ़ी कंट्रोल्ड वे में रही। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये कहते हैं जात रैंकिंग के यहाँ पर बात बता रहा है, nobles with a jat of 5000 were ranked higher than those of 1000. In Akbar's reign there were 29 mansabdars with rank of 5000 jat. By Aurangzeb's reign the number of mansabdars had increased to 79. Would this have meant more expenditure for the state? Problem थी डियर, इस बात को समझना कि ऑल्दो औरंगजेब के टाइम पर अगर हम देखें तो अपना एक्सपेंशन तो था है, लेकिन होता क्या था कि ये जो बेसिकली अगर ये मान के चलो कि अब जो जितना ज़्यादा अच्छा जो रेवेन्यू जनरेट होता था, जितने भी कॉर्नर्स के पोर्शन थे, मतलब मीन्स सेंटर से दूर, अगर इतनी बड़ी डायनेस्टी है यहाँ और इतने हिस्से में मान लो कि ये सेंटर वाला पोर्शन है, तो ऑब्वियस है यहाँ पर को अच्छा रेवेन्यू जनरेट हो जाएगा। लेकिन वही चीज़ इस कॉर्नर में या फिर इस कॉर्नर में थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट होगी। और होती इसलिए, अब ये भी कह सकते हो कि भाई मनसबदार तो हैं, अपॉइंट तो कर रखे हैं, फिर क्यों प्रॉब्लम हो रही है? अरे मनसबदार ही प्रॉब्लम क्रिएट कर देते थे। कभी-कभी ज़्यादा रैंकिंग हो जा हो गई तो वही एक तरह से किंग के अपोज में हो जाते थे। तो हुआ क्या, धीरे धीरे और अकबर के टाइम तक तो सब सही चला, लेकिन औरंगजेब के टाइम पर इसने मनसबदार बढ़ा दिए, बहुत सारे मनसबदार हो गए। अब ये समझना, अगर मनसबदार ज़्यादा हो गए मीन्स इतना लैंड आपके पास एक परफेक्ट लैंड है, पहले मान लो कि फोर मनसबदार है, सबको इतना इतना मिला है, ठीक। अब अगर आप मनसबदार बढ़ाओगे तो जो पोर्शन है लैंड का एक मनसबदार के पास, that will reduce, whatever he और he was getting it will reduce. पहले हाफ पोर्शन था, फिर कम हो जाएगा। तो ऐसा ही हुआ, ठीक है। औरंगजेब के टाइम पे आते आते मनसबदार हो गए सेवेंटी नाइन, ठीक है। अकबर के टाइम पे ट्वेंटी नाइन ऐसे मनसबदार थे जिनकी जात फाइव थाउजेंड थी। औरंगजेब के टाइम पे आते आते ऐसे मनसबदार कितने हो गए, सेवेंटी नाइन हो गए। तो इसका मतलब ये था कि अब स्टेट का एक्सपेंडिचर एक तरह से बढ़ गया और मनसबदारों को जो पैसा मिलता था, जो रेवेन्यू उनके पास आता था, वो भी कम हो गया। सोल्जर्स तो उतने के उतने ही हैं, सोल्जर बढ़ ही जो रहे होंगे, सोल्जर तो घटेंगे नहीं ना। तो इसका मतलब था कि प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी। ओके, तो ये बात आपको समझ में आ रही होगी, ठीक है। Mansabdar themselves served in some other part of the country, ये बात हमने कही ना, वो तो अलग-अलग हिस्सों में थे। In Akbar's reign, these jagirs were carefully assessed so that their revenues were roughly equal to the salary of the Mansabdar. By Aurangzeb's reign, this was no longer the case, and the actual revenue collected was often less than the granted sum. There were also a huge increase in the number of Mansabdars, which meant a long wait before they received a jagir. These and other factors created a shortage in the number of jagirs. As a result, many jagirdars tried to extract as much as revenue possible while they had a jagir.
तो करने क्या लगे वो? उनको लगता था भाई अभी तो जागीर मिली है, बड़ी मुश्किल से जागीर मिली है, ये अगर एक साल के लिए मेरे पास ये जागीर है तो मैं जितना पॉसिबल है उतना इसमें से रेवेन्यू कलेक्ट कर लेता हूँ, पता नहीं फिर जागीर कब मिले। टर्न आता था ना, क्योंकि बहुत सारे मनसबदार थे, ठीक है, जागीर समय समय पे इसका टाइम टू टाइम वो वेरी करता था, कभी किसी के पास, कभी किसी के पास, ठीक है। अब ज़्यादा मनसबदार हो गए, जागीर लैंड पीस तो उतना ही है ना, समझो इस बात को भी समझना पड़ेगा, मनसबदार ज़्यादा हो रहे हैं, लैंड पीस लिमिटेड है, तो सबका टर्न आने में टाइम लगेगा। अब भाई जैसे उसके पास आया, उसने उसने सोचा बस अब अभी तो मेरे पास आया है, मैं पूरा ही जितना मिल रहा है लपेटो, ठीक है, जितना बिल्कुल जितने फार्मर्स हैं सबसे रेवेन्यू ज़बरदस्ती जो कुछ हो सब किया उन्होंने। तो इससे प्रॉब्लम आ गई, एक डिसबैलेंस सिचुएशन बन गई। As a result, many Jagirdar tried to extract. Okay, this we have done. Aurangzeb was unable to control these development in the last year of his reign, and the peasantry therefore suffered tremendously. ठीक है, उससे क्या हुआ? अब देखो सारा प्रेशर कहाँ पड़ा? सारा प्रेशर पड़ गया पीजेंट्स के ऊपर। मीन्स राजा को तो इतनी प्रॉब्लम नहीं, राजा के पास तो, उसके पास तो मनी है, ठीक है, उसके पास तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन रेवेन्यू आ रहा है, ठीक है, जागीरदार क्या कर रहे हैं, मनसबदार रेवेन्यू लिए जा रहे हैं, तो सारा का सारा जो प्रेशर था वो पड़ा पीजेंट्स के ऊपर। तो इससे उनकी जो वेल्थ थी उसमें भी चेंजेस आने लगे, उसमें भी डिक्लाइन होना शुरू हो गया। बात करें जात एंड जमींदार, ठीक है, सॉरी जब्त एंड जमींदार। दरअसल ये जब्त सिस्टम जो था आपका, जो हम टोडरमल की अगर बात करें, ठीक है, अकबर के टाइम का रेवेन्यू मिनिस्टर था, तो 10 साल के लिए उसने एक सिस्टम चलाया, ठीक है। जब तक बेसिकली जब तक इसको कहते थे कि हर एक पर्सन की ईच क्रॉप के हिसाब से उसका ईच टैक्स, हर क्रॉप के हिसाब से टैक्स डिसाइड होता था, ठीक है। जो उसकी जो भी जितनी भी क्रॉप्स हैं, जितनी तरह की क्रॉप्स उसके पास है, उस हिसाब से टैक्स उसका फिक्स किया जाता था। हर पीजेंट का अलग अलग, हर पर्सन का अलग अलग फिक्स होता था। तो इसी सिस्टम को जब तक आ, जब्त is not a big term, जब्त is a as simple means भाई जितनी आपकी क्रॉप है उसके हिसाब से फिक्स कर दिया, that is जब्त। अब ये जो टैक्स जिसके माध्यम से दिया जाता था, मीडियम जो था, ठीक है, जो मीडियम था वो मीडियम कोई बड़े सरदार होते थे, ठीक है, या कुछ भी, कोई भी हो सकता है। अब ऑब्वियस है ना, जैसे आप खुद ही सोचो, अगर आज की डेट में आप जैसे टैक्स भरते हैं, हम हम टैक्स सीधा फाइनेंस मिनिस्टर को तो नहीं दे के आ रहे हैं ना, टैक्स वहाँ तक पहुँचने के लिए अलग अलग मीडियम बने हुए हैं। तो ये जो मीडियम थे बीच के, ये वहाँ पर को टेंशन क्रिएट कर देते थे, ठीक है। यही यही लोग ज़मींदार भी थे, इन्हीं को ज़मींदार कहते थे। ये जो बीच में मीडियम थे ना टैक्स देने वाले, जैसे आज की डेट में हम टैक्स सीधे नहीं देते गवर्नमेंट को, इनडायरेक्ट वे में देते हैं। हम गुड्स खरीदते हैं, उसमें से भी हमारा कुछ पोर्शन टैक्स का जा रहा होता है, सर्विस टैक्स होता है वो देते हैं, अलग-अलग तरीके से हम अलग-अलग टैक्स देते हैं, लेकिन कभी भी डायरेक्ट हम सीधे फाइनेंस मिनिस्टर के पास टैक्स देके देने नहीं जाते। तो इसी तरह वहाँ पर को जिसके माध्यम से मीडियम से टैक्स दिया जाता था, that medium was called zamindar. Okay, 1570 to 1580 जो 10 इयर्स का टाइम पीरियड था वो ये था। यहाँ पर को इन्होंने क्या किया, देखो कहता है Akbar's revenue minister Todarmal carried out a careful survey of crop yields, pay prices and areas cultivated for a 10 year period 1570 to 1580. On the basis of this data, tax was fixed on each crop in cash. Each province was divided into revenue circles with its own schedule of revenue rates for individual crops. This revenue system was known as Japt, and it was prevalent in those areas where Mughal administrators could survey the land and keep very careful accounts. This was not possible in provinces such as Gujarat and Bengal. Means मैंने कहा ना, जो कॉर्नर्स के पोर्शन होंगे वहाँ इन चीज़ को रेगुलेट करना, इन सिस्टम्स को रेगुलेट करना, इट बिकम्स टफ। आप खुद ही सोचिए, इंडिया में बहुत दूर दूर के जो विलेजेस हैं, ठीक है, मीन्स जहाँ पर को ट्राइब्स लोग रहते हैं, तो क्या वहाँ पर को सेम रूल फॉलो हो जाता है जो इंडियन गवर्नमेंट ने बना रखा है? पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है। तो although government is working on it, but बहुत सारे लोगों को अभी तक यहाँ ऐसे लोग भी इंडिया में होंगे जिनको अभी तक वैक्सीन लगी ही नहीं होगी, इवन उनको पता भी नहीं होगा कि कुछ ऐसा हो रहा है, ऐसे लोग भी होंगे। तो ऐसा उस टाइम भी, भी तो होता होगा, हर किसी को तो कवर नहीं किया जा सकता, ठीक है। ऑल्दो गवर्नमेंट ट्राई करती है इस बात को, ठीक है, क्योंकि कवर तो करना पड़ेगा, पब्लिक तो अपनी है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम उस टाइम पे भी थी। ओके, तो, अ, फ़िलहाल हम इसको यहीं पे छोड़ते हैं, ठीक है। In the next video we will cover closer look of Akbar's policies. Akbar's की जो पॉलिसीज़ थी उन पर थोड़ा सा देखेंगे किस तरह से अकबर ने फंक्शनिंग की, रेगुलेट किया, ठीक है। ओके।